हूबहू भंडारे वाली आलू की सब्ज़ी घर पर बनाइए। स्वागत है ZAIKA 2023 में आज सभी का। आज मिलकर हम लोग बनाते हैं भंडारे वाली आलू की सब्ज़ी। तो इसके लिए छः से आठ आलू हमने उबाल कर छिलके हटा लिए हैं और इस तरह से हम इसको मैश कर हाथों से छोटे टुकड़े, बड़े टुकड़े और कुछ मैश के रखेंगे ताकि इससे ग्रेवी बनाने में हमें आसानी हो। अब तीन से चार टमाटर, एक अदरक का टुकड़ा लेकर हम इसको मिक्सी में पीस देंगे। मिक्सी में पीसने के बाद हम इसको साइड में रख देते हैं और गैस में कढ़ाई चढ़ाते हैं। कढ़ाई में हम तेल डालकर गरम करेंगे और इसके लिए आप सरसों का ही तेल इस्तेमाल करें। रिफाइंड तेल से टेस्ट उभर कर नहीं आता है। बाकी अगर आपके पास नहीं है तो आप कर सकते हैं। इसमें थोड़ा सा जीरा डालेंगे और उसको चटकाएंगे। चटकने के बाद उसमें जो पेस्ट पीसा था टमाटर और अदरक का, उस पेस्ट को हम इसमें डाल देंगे और इसको चलाएंगे। इसी समय इसमें हम एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर इसको डालेंगे। फिर इसमें नमक भी डाल देंगे और इसको हम चला चला कर चला चला कर तेल ऊपर आने तक इसकी भुनाई करेंगे खूब अच्छी तरह से। यहाँ पर हम थोड़ा सा कसूरी मेथी भी हाथ में लेके क्रश करेंगे और डाल देंगे और थोड़ा हरा धनिया भी डाल देंगे। इससे मसाले में हरा धनिया और कसूरी मेथी का पूरा फ्लेवर आ जाता है, जो सब्जी को और भी टेस्ट बनाता है। तो इस तरह से करके चला चला के हम भूनते जाएंगे। अब इसमें थोड़ा सा किचन किंग पाउडर एक चम्मच के लगभग डालकर मिला देते हैं। इस तरह से low medium low medium flame कर करके हम इसको भूनेंगे और मसाले को अच्छी तरह से भूनकर तेल ऊपर आने तक। ये देखिए भून के कितना कम हो गया है, जब हम डाल रहे थे तब बहुत ज़्यादा था। तो अब ये हो गया है तैयार। तो इसमें हम मैसे हुए आलू को डालकर हल्के हल्के मसाले में हम मिक्स करेंगे।
इस तरह से मिक्स कर कर के जैसा मसाला भून के हम लोग तैयार किए वैसे ही आलू को भी मसाले में भूनेंगे। तो इसके लिए भी लो फ्लेम में हम इसको चला चला कर आलू को मसाले के साथ भुनाई करेंगे। और इसी टाइम हम इसमें हींग डालेंगे। हींग तेल में डालने से जल जाता है, तो हींग पहले हम डालते नहीं हैं, हमें तो पसंद है बाद में डालना, ताकि इसका फ्लेवर सब्जी में रहे। तेल में डालने पर मेरे को फ्लेवर कुछ कम ही लगता है, तो इस टाइम पर डालने से अच्छा होता है। अब थोड़ा सा इसमें अमचूर या फिर आपके पास में चाट मसाला हो तो आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं। इसमें गर्म पानी डालेंगे। अब अब गर्म पानी डालने का मतलब ये है कि सब्जी गर्म रहती है और उसमें हम ठंडा पानी डाल देते हैं, तो इसमें इससे टेस्ट में भी फ़र्क पड़ता है। तो आप कभी भी सब्जी बनाएं तो पानी जब भी डालना हो सब्जी में तो पानी गर्म करके ही डालें। अब देखिए इसका थिकनेस, आप अपने अकॉर्डिंग इसका थिकनेस रखेंगे जैसा आप पसंद करते हैं, ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा गाढ़ा। अब इसमें उबाल आने के लिए इसको हम छोड़ देंगे। ये उबाल आने ही वाला है और इसमें उबाल आते साथ ही हम इसमें गरम मसाला ऊपर से डाल देंगे और हरी धनिया भी हम इसमें डालेंगे। टमाटर पीसते समय दो हरी मिर्च जो था प्लेट में, उस हरी मिर्च को भी हम इस पर चीरा लगा के डाल देंगे। अगर आपको ऐसा पसंद हो तो आप डालें, वरना इसको आप स्किप कर सकते हैं। और इसको अभी चलाना और मिलाना नहीं है, इसको ढक्कन ढक के दो से तीन मिनट तक हम ऐसे ही छोड़ देंगे। गरम मसाला डालने के बाद अगर आप मिला देते हैं तो सब्जी का कलर काला पड़ जाएगा, इसलिए हम इसको नहीं मिलाएंगे। तो ये देखिए सब्जी का कलर, और ये मैंने सर्व कर लिया है। आप पूड़ी के साथ या धुसके के साथ, आज हमारे घर में धुसका बना है तो हम इसको धुसके के साथ खाएंगे। आप पूड़ी के साथ भी खा सकते हैं, धुसके के साथ भी खा सकते हैं, या तो रोटी के साथ भी खा सकते हैं। सबके साथ ये सब्जी अच्छी लगती है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर।